Hello dear students, chemistry revision series में आपका स्वागत है। आज हम स्टार्ट कर रहे हैं लेक्चर नंबर टू, यूनिट चल रहा है सॉल्यूशन। लेक्चर नंबर वन अगर आपने नहीं देखा तो भाई प्लेलिस्ट में जाके जल्दी से एक बार देख लो यार, उसमें हमने पढ़ा था इंट्रोडक्शन, उसके अलावा कंसंट्रेशन टर्म्स विद Numericals. आज हम स्टार्ट कर रहे हैं लेक्चर नंबर टू। अब लेक्चर नंबर टू में हमारे क्या-क्या टॉपिक्स हैं तो ये भी एक बार देख लेते हैं। आज का हमारा पहला टॉपिक होगा हेनरीज लॉ, उसके बाद हम पढ़ेंगे राउल्ट्स लॉ और उसके बाद हम पढ़ेंगे ideal and non ideal solution. और इन टॉपिक्स पर जो जो इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस है वो भी हम देखते हुए चलेंगे। तो चलिए शुरुआत करते हैं आज के लेक्चर की from topic number one, Henry's law. अब हेनरी लॉ क्या है तो सुन लेते हैं, थोड़ा बड़ा सिंपल सा कॉन्सेप्ट है। हमारा ब्लड एक लिक्विड है, लेकिन जब हम सांस लेते हैं तो हमारे ब्लड में ऑक्सीजन गैस डिसॉल्व होती है। जब हम सोडा वाटर लेते हैं, मार्केट से खरीदते हैं, तो सोडा वाटर में लिक्विड तो होता है लेकिन उसमें CO2 gas dissolve होती है। जब हम बात करें किसी भी तरह की सॉफ्ट ड्रिंक की, तो सॉफ्ट ड्रिंक में या फिर हमारे ब्लड में या फिर नेचुरल वाटर, चाहे वो लेक वाटर हो, चाहे रिवर वाटर हो या सी वाटर हो, सभी वाटर बॉडीज में ऑक्सीजन गैस नेचर ने डिसॉल्व करके रखी है। इसका मतलब गैस जो होती है वो लिक्विड में डिसॉल्व होती है, और गैस लिक्विड में कब डिसॉल्व होगी, कब डिसॉल्व नहीं होगी, कब ज्यादा डिसॉल्व होगी, कब कम डिसॉल्व होगी, इन दोनों का रिलेशन बताया हेनरी ने। तो हेनरी लॉ में आप पढ़ते हो relation between solubility of gas, relation between solubility of gas and liquid. और हेनरी ने क्या बताया ये मैं आपको एक्सप्लेन कर रहा हूं, आप समझ लो। हमारा एक फिक्स लिक्विड हमने लिया इस कंटेनर में, बिल्कुल फिक्स है, 100 ml, 500 ml जो भी है फिक्स लिक्विड है। आसपास का टेम्परेचर कांस्टेंट है, टेम्परेचर भी फिक्स है। अगर लिक्विड की क्वांटिटी फिक्स है, टेम्परेचर कांस्टेंट है, तो इस कंडीशन में जब आप गैस मिलाओगे लिक्विड में तो गैस की सॉल्युबिलिटी डिपेंड करेगी प्रेशर ऑफ गैस पर। Solubility of gas, solubility of gas depends upon the pressure of gas. अगर प्रेशर ज्यादा होगा गैस का तो ज्यादा डिसॉल्व होगी, कम प्रेशर होगा कम डिसॉल्व होगी। आपने देखा होगा कि जब भी आप मार्केट से इमेजिन कर लो कि भाई ये कोल्ड ड्रिंक की बॉटल है या एक सोडा वाटर की बॉटल है, इसका कैप लगा रहता है। जब इसका कैप लगा रहता है तो अंदर जितना भी लिक्विड है और अंदर जितनी भी गैस है वो आपस में मर्ज है, मिले हुए हैं, क्योंकि अंदर हाई प्रेशर है। जब बॉटल का कैप लगा है तो अंदर हाई प्रेशर है, और जैसे ही आपने बॉटल का कैप हटाया तो बॉटल का कैप हटाया, अंदर का प्रेशर लो हो गया, क्योंकि अंदर की गैस बाहर आना शुरू हो जाती है। क्यों लिक्विड के अंदर से जो गैस मिली हुई थी वो बाहर आने लगती है?
क्यों आती है? क्योंकि जब आप कैप हटाते हो तो अंदर का प्रेशर लो होता है और जितनी गैस डिसॉल्व थी वो गैस धीरे धीरे बाहर आना शुरू हो जाती है। और हेनरी लॉ की थ्योरी जो है वो आपके सामने है। This law define the solubility of gas in fixed volume of liquid at constant temperature. बच्चों ये टर्म याद रखना, fixed volume of liquid at constant temperature. The solubility of gas is directly proportional to pressure of gas. Gas की सॉल्युबिलिटी प्रेशर के डायरेक्टली प्रोपोर्शनल होगी, तो क्या हम लोग यहां पर ये फॉर्मूला लिख सकते हैं कि सॉल्युबिलिटी, तो यहां पर हम लोग ये फॉर्मूला लिख सकते हैं solubility of gas is directly proportional to pressure of gas. इसका मतलब M is directly proportional to P। और जब आप प्रोपोर्शनैलिटी का साइन हटाते हो तो यार उसकी जगह कांस्टेंट आ जाता है, तो यहां पर आएगा M is equals to K H into P। यहां पर ये जो KH आपको नजर आ रहा है इसको कहते हैं हेनरीज कांस्टेंट। P का मतलब होता है प्रेशर ऑफ गैस, M का मतलब सॉल्युबिलिटी ऑफ गैस, मतलब अमाउंट ऑफ डिसॉल्व गैस। तो बच्चों ये हेनरी लॉ का फर्स्ट और बेसिक फॉर्मूला है, लेकिन हेनरी लॉ में कुछ और अपडेशन भी है। क्या क्या अपडेशन है अब आप जरा समझो। मान लो ये मेरे पास एक गैस ए है, इसको मैं लिक्विड में डिसॉल्व कर रहा हूं, लेकिन जब मैं डिसॉल्व कर रहा हूं तब शुरुआत में प्रेशर P1 है, बाद में मैं प्रेशर को चेंज करके कर देता हूं P2। तो आप बताओ क्या गैस की सॉल्युबिलिटी दोनों कंडीशन में सेम होगी? बिल्कुल नहीं होगी। जब प्रेशर P1 है तो सॉल्युबिलिटी अलग होगी, जब P2 है तो सॉल्युबिलिटी अलग होगी। इसका मतलब एक ही gas, same gas two different pressure पे डिफरेंट सॉल्युबिलिटी रखती है। So we can write M1 is equals to P1। P1 pressure पे सॉल्युबिलिटी M1 है और P2 pressure पे सॉल्युबिलिटी हो जाएगी M2। तो ये फॉर्मूला आप तब लगाओगे जब आपको टू डिफरेंट प्रेशर दिए जाएं, एक सॉल्युबिलिटी दी जाएगी, दूसरी आपको कैलकुलेट करना होगी। तो याद रखना बच्चों, हमारी एनसीईआरटी की बुक में एग्जाम्पल्स एक्सरसाइज में ये क्वेश्चंस हैं। तो हेनरी लॉ का सेकंड कॉन्सेप्ट तो ये हो गया। अब इसका थर्ड कॉन्सेप्ट भी सीखते हैं। देखो कभी-कभी ऐसा होता है कि आपके पास एक लिक्विड है और उस एक लिक्विड में आप अलग-अलग गैसेस मिला रहे हो। पहले आपने गैस ए मिलाई, फिर आपने गैस बी को मिलाया, फिर आपने गैस सी को मिलाया। अब पता करना है कि कौन सी गैस ज्यादा डिसॉल्व हो रही है। तो ऐसी सिचुएशन में आपको यह पता करना है कि कौन सी गैस ज्यादा डिसॉल्व हो रही है, तो आप गैस का प्रेशर निकाल लो, क्योंकि जिसका प्रेशर ज्यादा होगा उसकी सॉल्युबिलिटी ज्यादा होगी। और यहां पर जब मल्टीपल गैसेस सेम लिक्विड में मिले तो ऐसी सिचुएशन में pressure of gas is directly proportional to mole fraction of gas.
और जब आप मोल प्रोपोर्शनैलिटी का साइन हटाओगे तो यहां पे आ जाएगा कांस्टेंट K H into X A. और आप जानते हो एक्स ए का मतलब होता है mole fraction. Similarly gas B का कितना प्रेशर है, तो pressure of B is directly proportional to X B, और जब आप प्रोपोर्शनैलिटी का साइन हटाओगे तो यहां पे आ जाएगा P B is equals to K H into X B. तो इस तरह से हेनरी लॉ का ये दूसरा अपग्रेडेड फॉर्मूला है जो आप यूज करते हो when we have multiple gases in same liquid. बच्चों नॉर्मली क्या होता है, जब न्यूमेरिकल आता है तो ज्यादातर न्यूमेरिकल क्वेश्चन इस कॉन्सेप्ट पर आते हैं। एग्जामिनर आपसे पूछता है calculate mass of gas dissolve, mass. कभी-कभी एग्जामिनर मोल पूछ लेता है। अब मास पूछेगा या मोल पूछेगा वो हम निकालेंगे मोल फ्रैक्शन से। तो ऐसी सिचुएशन में याद रखना, जब आपको किसी एक गैस का प्रेशर दिया हो और आपसे उसका मास पूछा हो या मोल पूछे हो तो आप ये वाला फॉर्मूला अप्लाई करोगे। और इसी के साथ हेनरी लॉ के फॉर्मूले और थ्योरी होती है कंप्लीट। अब आते हैं इसकी एप्लीकेशन पर। तो बच्चों ये आ गई हेनरी लॉ की एप्लीकेशन। एप्लीकेशन क्या है? पहली एप्लीकेशन आपको पता है कि जितनी भी कोल्ड ड्रिंक आती है, जितनी भी सोडा वाटर आता है, उसमें गैस को बहुत हाई प्रेशर पे डिसॉल्व करा जाता है, उसके बाद उसका कैप लगा दिया जाता है। तो जि-, जब आप कैप हटाते हो तो अंदर से बबल्स निकलते हैं क्योंकि अंदर का प्रेशर कम होता है। तो हेनरी लॉ की पहली एप्लीकेशन यही है, to increase solubility of CO2 in soda water, it is sealed under high pressure. जितना ज्यादा प्रेशर होगा उतना ज्यादा सोडा वाटर डिसॉल्व होगा। सेकेंड एप्लीकेशन, जब भी आप ज्यादा हाइट की तरफ जाते हो, जब भी आप ज्यादा हाइट पे जाते हो, मान लो आप माउंट एवरेस्ट की तरफ जा रहे हो, आप, आप, अ, हिमालय की तरफ जा रहे हो, तो जब आप ज्यादा हाइट पे ऊंचाई पर जाओगे तो नीचे एटमॉस्फेरिक प्रेशर ज्यादा है और ऊपर एटमॉस्फेरिक प्रेशर कम है। ऊपर है low pressure, low atmospheric pressure. तो जब आप ऊपर जाते हो तो ऊपर जाते जाते एटमॉस्फेरिक प्रेशर कम होता है, और जब प्रेशर कम होगा तो सॉल्युबिलिटी भी कम होगी। हमारे ब्लड में जितनी ऑक्सीजन डिसॉल्व होना चाहिए उतनी ऑक्सीजन डिसॉल्व नहीं होती। क्यों? क्योंकि ज्यादा हाइट पर जाएंगे तो एटमॉस्फेरिक प्रेशर कम होगा, और जो भी पर्सन ज्यादा हाइट पे जाता है उसकी बॉडी को ऑक्सीजन उतना नहीं मिलता जितना नॉर्मली नीचे की तरफ मिल रहा था। तो ऊपर जाने पे एक प्रॉब्लम होती है और उस प्रॉब्लम का नाम है एनॉक्सिया। तो जब भी किसी इंसान को एनॉक्सिया होता है तो कहीं ना कहीं वहां हेनरी लॉ कॉन्सेप्ट लग रहा है, क्योंकि प्रेशर कम होने से ब्लड में ऑक्सीजन कम डिसॉल्व हो रही है। तो सेकंड एप्लीकेशन यही है, at high altitude due to low atmospheric pressure less oxygen gas dissolve in blood and this issue is known as anoxia. इसे एनॉक्सिया कहते हैं। अब इसकी थर्ड और लास्ट एप्लीकेशन, बच्चों जो सी डाइवर्स होते हैं, सी डाइवर्स, मतलब जो लोग पानी के अंदर जाते हैं ना, वो समुद्री गोताखोर कहलाते हैं, सी डाइवर्स कहलाते हैं, उनके पीछे एक बैग होता है। अब उस बैग में एयर भरते हैं ताकि पानी के अंदर जाएँ तो भाई सांस ले पाए। लेकिन प्रॉब्लम यह है कि पानी के अंदर जब इंसान जाता है तो उसको चारों तरफ से इतना ज्यादा प्रेशर मिल रहा होता है कि अंदर उसके ब्लड में गैस डिसॉल्व हो रही होती है। अब आपको तो पता है कि भाई air is a mixture of gases, उसमें नाइट्रोजन गैस भी है। अब नाइट्रोजन गैस हमारे ब्लड में मिल गई तो उसके कई साइड इफेक्ट हैं। नाइट्रोजन हमारे ब्लड में ना मिले उससे पहले कोई दूसरी गैस ब्लड में मिल जाए तो हम लोग इसलिए हीलियम गैस का यूज करते हैं। हीलियम गैस का इसलिए यूज करते हैं ताकि साइड इफेक्ट जो होते हैं नाइट्रोजन के वो कम हो जाएँ। तो बच्चों याद रखना, sea divers always use a mixture of helium along with air to dilute the mixture of air, air के मिक्सचर को डाइल्यूट करने के लिए। और बच्चों ये हमारी हेनरी लॉ की थर्ड एंड फाइनल एप्लीकेशन है और इसी के साथ हमारा हेनरी लॉ कंप्लीट होता है। चलिए नेक्स्ट टॉपिक की तरफ आते हैं। आज का हमारा सेकंड टॉपिक स्टार्ट करते हैं जिसका नाम है राउल्ट्स लॉ। लेकिन प्रॉब्लम यह है कि राउल्ट्स लॉ में पूरा vapour pressure, vapour pressure, vapour pressure concept उसी पर बेस्ड है। अब राउल्ट्स लॉ पढ़ने से पहले हम समझते हैं वेपर प्रेशर क्या होता है। तो देखो वेपर प्रेशर का मतलब क्या है, बड़ा सिंपल सा कॉन्सेप्ट है। अगर आपने कंटेनर में लिक्विड को रखा है और आपने चारों तरफ से इस कंटेनर को ढांक दिया, कवर कर दिया, तो भैया एक बात तो बिल्कुल कंफर्म है, ये जब लिक्विड इस कंटेनर में रखोगे, कंटेनर को बंद कर दो या खोल दो, उस कंटेनर में लिक्विड वेपर बनाएगा। और जब वेपर बनाएगा तो वो वेपर धीरे धीरे इस कंटेनर को चारों तरफ से कवर करना शुरू करेंगे। और जब ये वेपर्स निकलते हैं तो बच्चों हर तरफ टकराते हैं, टकराने से इनके कोलिजन से क्रिएट होता है प्रेशर, और वो प्रेशर जो वेपर लगा रहा होता है चारों तरफ, उस प्रेशर को हम लोग कहते हैं vapour pressure. It is very simple. The pressure exerted by vapours when they are in equilibrium with liquid, जब वो लिक्विड से इक्विलिब्रियम में हो और वो प्रेशर जो वेपर्स क्रिएट करते हैं उस प्रेशर को कहते हैं वेपर प्रेशर। तो ये तो समझ में आ गया कि वेपर प्रेशर क्या होता है। एक बड़ी इंपॉर्टेंट बात यह है कि अगर मैं टेम्परेचर बढ़ा दूँ तो वेपर प्रेशर जो है वो कहीं ना कहीं टेम्परेचर पे डिपेंड करता है। आप टेम्परेचर बढ़ाओगे वेपर प्रेशर बढ़ेगा, आप टेम्परेचर कम करोगे वेपर प्रेशर कम होगा। वेपर प्रेशर कहीं ना कहीं सरफेस एरिया पे भी डिपेंड करता है। आप लिक्विड का सरफेस एरिया बढ़ा दो, ज्यादा वेपर्स निकलेंगे, वेपर प्रेशर ज्यादा होगा। लिक्विड का सरफेस एरिया कम कर दो, कम वेपर्स निकलेंगे, वेपर प्रेशर कम होगा। तो vapour pressure is depends upon the surface area of liquid. And the third most important point, vapour pressure is inversely proportional to Is inversely proportional to non volatile solute. Non volatile, देखो भाई वोलेटाइल उसे कहते हैं जो वेपर प्रेशर बढ़ाता है, नॉन वोलेटाइल उसे कहते हैं जो वेपर प्रेशर रोकता है, कम करता है। तो कुछ सल्यूट ऐसे होते हैं जो वेपर प्रेशर को कम करते हैं, और ऐसे सल्यूट जो वेपर प्रेशर को कम करेंगे उनको कहते हैं नॉन वोलेटाइल। और नॉर्मली ये देखा गया है कि जब लिक्विड में कोई सॉलिड मिलाते हो एज अ सल्यूट, तो नॉर्मली सॉलिड सल्यूट जो होते हैं वो नॉन वोलेटाइल होते हैं। फॉर एग्जाम्पल प्योर लिक्विड को अगर आप हीट करो इससे ज्यादा वेपर्स निकलेंगे, वेपर प्रेशर ज्यादा होगा। लेकिन वहीं पर अगर आप लिक्विड में मिला दो शुगर, या फिर आप लिक्विड में मिला दो सॉल्ट, या मिला दो सैंड पार्टिकल्स, तो लिक्विड में अगर आपने कोई सॉलिड सल्यूट मिलाया है तो नॉर्मली ये देखा गया है कि सॉलिड सल्यूट वेपर प्रेशर को डिक्रीज करता है, सरफेस एरिया कम कर देता है। तो नंबर ऑफ सॉलिड सल्यूट जितने आएंगे वेपर प्रेशर उतना कम होता जाएगा। और बच्चों काफी कुछ राउल्ट्स लॉ में ये वाला कॉन्सेप्ट लगने वाला है, तो आप लोग इस कॉन्सेप्ट को जरूर याद रखना। अब हम बढ़ते हैं राउल्ट्स लॉ की तरफ। वेपर प्रेशर आप लोगों को क्लियर हो गया होगा। अब वेपर प्रेशर के बाद हम स्टार्ट करते हैं एक बड़ा स्पेशल टॉपिक राउल्ट्स लॉ। देखो राउल्ट्स लॉ दो अलग-अलग कॉन्सेप्ट पर आते हैं। पहला राउल्ट्स लॉ आता है फॉर नॉन वोलेटाइल सल्यूट, ठीक है, अगर किसी सोल्यूशन में नॉन वोलेटाइल है ये अलग राउल्ट लॉ है, और एक राउल्ट्स लॉ आता है फॉर वोलेटाइल लिक्विड मिक्सचर। तो ये दो अलग-अलग कॉन्सेप्ट पर राउल्ट्स लॉ है, हम दोनों को बहुत प्रॉपर तरीके से सीखते हैं और दोनों को बहुत आसानी से याद करेंगे, विद क्वेश्चंस समझेंगे। तो पहले समझते हैं Raoult's law for non volatile solute solution. देखो बच्चों नॉर्मली क्या होता है, ये मेरे पास एक लिक्विड है और इस लिक्विड में मेरे पास नॉन वोलेटाइल सल्यूट्स हैं। ये नॉन वोलेटाइल सल्यूट के पार्टिकल है। अब प्रॉब्लम पता है क्या है, नॉन वोलेटाइल अगर आ भी गया ना तो उससे वेपर प्रेशर कम होगा लेकिन बढ़ेगा नहीं। तो इस कंडीशन में सल्यूट वेपर प्रेशर नहीं बना रहा, वेपर प्रेशर बना रहा है सॉल्वेंट। तो पूरे मिक्सचर के वेपर प्रेशर की जिम्मेदारी आ गई सॉल्वेंट पर। सॉल्वेंट जो है वो अकेला है जो वेपर प्रेशर बनाएगा, सल्यूट यहां पे नॉन वोलेटाइल है, वो वेपर प्रेशर को कम करेगा। तो एक्चुअल में वेपर प्रेशर बनाने की जिम्मेदारी किसकी है, सॉल्वेंट की। और यही बात हमें राउल्ट ने बताई। राउल्ट का कहना था दो solution which consist of non volatile solute, non volatile solute, the overall vapour pressure of solution is depends upon the vapour pressure of solvent. तो बच्चों ये याद रखना, जो पूरे के पूरे मिक्सचर का वेपर प्रेशर है वो डिपेंड करेगा वेपर प्रेशर ऑफ सॉल्वेंट पर। And vapour pressure of solvent is directly proportional to its mole fraction. चलिए ये भी समझ लेते हैं क्या बताना चाह रहे हैं। सॉल्यूशन का वेपर प्रेशर सॉल्वेंट के वेपर प्रेशर पे डिपेंड करेगा और सॉल्वेंट का वेपर प्रेशर अपने ही मोल फ्रैक्शन पे डिपेंड करेगा, इक्वेशन नंबर वन। तो हम ये बोल सकते हैं vapour pressure of solvent that is PA is directly proportional to mole fraction of solvent that is XA.
और जब आप प्रोपोर्शनैलिटी का साइन हटाते हो तो यहाँ पे कांस्टेंट आ जाता है K into x ए। ये आ गई इक्वेशन नंबर थ्री। मान लेते हैं कि भाई हमारे पास सॉल्वेंट प्योर है। फॉर प्योर सॉल्वेंट, अगर हमारा सॉल्वेंट प्योर है तो जब प्योर सॉल्वेंट होगा तो आप K की जगह लिखोगे P not A, क्योंकि PA का मतलब वेपर प्रेशर ऑफ सॉल्वेंट, लेकिन P not A का मतलब होता है vapour pressure of pure solvent. तो इक्वेशन नंबर थ्री में K हटाओ, P not A रखो, क्या आ जाएगा? PA is equals to P naught A into X A. और ये आ गया हमारे राउल्ट्स लॉ का पहला कॉन्सेप्ट जो हमने पढ़ा for non volatile solute solution. I hope आपको क्लियर हो गया हो, क्योंकि ये बड़ी सीधी सी बात है कि अगर नॉन वोलेटाइल सल्यूट है तो वेपर प्रेशर डिपेंड करेगा सॉल्वेंट पर और इसके अलावा किसी पे डिपेंड नहीं करेगा। चलिए राउल्ट का सेकंड पार्ट देखते हैं। अब स्टार्ट करते हैं राउल्ट्स लॉ का सेकंड पार्ट या सेकंड राउल्ट लॉ, जो है Raoult's law for volatile liquid mixture. देखो यार, वोलेटाइल मतलब वेपर प्रेशर बढ़ाने वाला, नॉन वोलेटाइल मतलब वेपर प्रेशर कम करने वाला। हमारे पास एक कंटेनर है जिसमें हमने फर्स्ट लिक्विड ए मिक्स करा और सेकंड लिक्विड मिला दिया बी। ये टू लिक्विड्स हैं और दोनों लिक्विड वेपर बना रहे हैं। तो मेरा आपसे एक क्वेश्चन है कि इस कंटेनर का overall vapour pressure, total vapour pressure जो है वो काहे पे डिपेंड करेगा? तो आप बोलोगे कि सर ए का वेपर प्रेशर और बी का वेपर प्रेशर ऐड कर दें तो टोटल वेपर प्रेशर आ जाएगा, क्योंकि अगर ए का वेपर प्रेशर फॉर एग्जांपल फाइव है, बी का भी फाइव है, तो टोटल वेपर प्रेशर फाइव होगा या फाइव प्लस फाइव टेन होगा? तो करेक्ट आंसर है टोटल वेपर प्रेशर होगा फाइव प्लस फाइव टेन। मतलब जब भी वोलेटाइल लिक्विड मिलेंगे तो उनके वेपर प्रेशर हर बार ऐड होंगे। अगर टू लिक्विड्स हैं तो दोनों का वेपर प्रेशर ऐड होगा, थ्री लिक्विड्स हैं तो तीनों का प्रेशर ऐड होगा, और जब आप वेपर प्रेशर ऐड करोगे तो आपके पास आएगा टोटल वेपर प्रेशर। तो Raoult's law for volatile liquid जो है इसमें हम कैलकुलेट करते हैं टोटल वेपर प्रेशर या vapour pressure of mixture. For example we have two liquids, तो जो टोटल वेपर प्रेशर आएगा वो आएगा sum of vapour pressure of first and second liquid. इसे इक्वेशन नंबर वन मान लेते हैं। अभी हमने राउल्ट्स लॉ पढ़ा था फॉर नॉन वोलेटाइल और उसमें सीखा था we know that PA की जगह P naught A into X A formula हमने डेराइव करा था। पहले लिक्विड के लिए अगर ये फॉर्मूला है तो बच्चों सेकंड लिक्विड के लिए फॉर्मूला होगा PB is equals to P naught B into X B.
अब कुछ नहीं करना, इक्वेशन नंबर वन में पीए की जगह P naught into X A, PB की जगह P naught B into X B रख दो, फॉर्मूला कंप्लीट। तो क्या आ जाएगा हमारा total formula? Total vapour pressure is equals to PA, PA की जगह रख देंगे P naught into X A plus PB की जगह आ जाएगा P naught B into X B. और इस तरह हमारा राउल्ट्स लॉ होता है कंप्लीट। जब जब टोटल वेपर प्रेशर निकालना हो तो आप जो जो लिक्विड्स हैं उनके वेपर प्रेशर को ऐड कर लो, आपके पास आ जाएगा टोटल वेपर प्रेशर या vapour pressure of mixture. I hope ये कॉन्सेप्ट क्लियर हुआ हो। आगे बढ़ते हैं। एक question normally higher order thinking में आता है कि भाई हेनरी लॉ और राउल्ट्स लॉ में क्या कॉमन है और क्या डिफरेंस है। तो कॉमन बात यह है कि both Henry law and Raoult's law are applicable for dilute solution. Henry और राउल्ट दोनों एप्लीकेबल होते हैं डाइल्यूट सोल्यूशन के लिए, ये बात अपने माइंड में फीड कर लो। दोनों ही हेनरी और राउल्ट्स में एक बात बताई जाती है कि PA is directly proportional to XA, मतलब जिसका प्रेशर निकालना है उसका ही मोल फ्रैक्शन सामने आएगा। PB is directly proportional to XB, ये बात भी कॉमन है। कॉमन तो हो गया कि हेनरी और राउल्ट्स में क्या कॉमन है, तो दोनों डाइल्यूट सोल्यूशन के लिए एप्लीकेबल हैं। दोनों में बताया जाता है कि individual vapour pressure is directly proportional to the mole fraction of component, मतलब vapour pressure of A is proportional to X A, vapour pressure of B is proportional to X B. अब दोनों में डिफरेंस क्या है? तो भाई डिफरेंस सबसे बड़ा तुम्हारे सामने है। जब प्रोपोर्शनैलिटी का साइन हटाओगे तो कांस्टेंट आएगा, हेनरी कांस्टेंट होता है के एच, वहीं पर राउल्ट्स लॉ में जो कांस्टेंट है उसकी जगह हम लिखते हैं पी नॉट ए या पी नॉट बी। तो बच्चों ये बात नोट कर लेना, कॉमन एंड डिफरेंस। तो राउल्ट्स लॉ हो गया कंप्लीट और राउल्ट्स लॉ क्लियर भी हो गया। राउल्ट्स लॉ और हेनरी लॉ की कंडीशन भी समझ में आ गई कि कब दोनों सेम है, कहां दोनों में डिफरेंस है। अब स्टार्ट करते हैं हमारा नया टॉपिक और आज के लेक्चर का last topic, concept of ideal and non ideal solution. देखो यार, जहां जहां पॉसिबिलिटीज हैं वहां मैं आप लोगों के लिए लिख भी रहा हूं प्रॉपर। तो आइडियल और नॉन आइडियल सोल्यूशन टेक्निकली क्या होता है? देखो बच्चों, बड़ा सीधा सा कॉन्सेप्ट है। इस दुनिया में जितने सॉल्यूशंस हैं उनको टू क्लास में बांटा गया है। कुछ सोल्यूशन को आइडियल और कुछ को नॉन आइडियल बोला है। अब आइडियल क्या होता है? तो भाई आइडियल उसे कहते हैं जो हर हाल में राउल्ट्स लॉ को फॉलो करे। एक ऐसा सोल्यूशन जो डिफरेंट टेम्परेचर या डिफरेंट रेंज ऑफ कंसंट्रेशन पे राउल्ट्स लॉ को फॉलो कर रहा है, ब्लाइंडली फॉलो कर रहा है, उसे कहेंगे आइडियल सोल्यूशन। तो ऐसा सोल्यूशन जो राउल्ट्स लॉ को हमेशा फॉलो करेगा वो आइडियल है। अब राउल्ट्स लॉ को फॉलो करने का मतलब सिर्फ बोलना नहीं होता। राउल्ट्स को फॉलो कैसे करेगा? तो ऐसे सोल्यूशंस में देखो टू कंपोनेंट से सोल्यूशन बनता है, ए एंड बी। ए अलग चीज है, बी अलग चीज है। ए और बी से मिलके सोल्यूशन बन रहा है। तो आइडियल सोल्यूशन में ए का ए के साथ जितना अट्रैक्शन है बी का बी के साथ जितना अट्रैक्शन है, सेम सेम पार्टिकल्स का आपस में जितना अट्रैक्शन है, उतना ही अट्रैक्शन मिलता है जब आप डिफरेंट कंपोनेंट ए और बी को मिला देते हो और सोल्यूशन बना देते हो। तो आइडियल सोल्यूशन की सबसे बड़ी बात यह है कि जितना इंटरेक्शन ए का ए के साथ है या बी का बी के साथ है, उतना ही इंटरेक्शन ए और बी का भी होगा। तो बच्चों अगर इंटरेक्शन बराबर हुआ ना, ए का ए के साथ जितना था, बी का बी के साथ जितना था, अगर ए और बी अलग-अलग को मिला दिया तब भी उतना इंटरेक्शन हुआ तो कंडीशन फॉलो हो गई, आइडियल सोल्यूशन हो बनेगा। अब आइडियल सोल्यूशन की थोड़ी सी थ्योरी देख लेते हैं, तो क्या है। Solution which always obey Raoult's law over a wide range of temperature and concentration are known as ideal solutions. इन्हें ideal solutions कहते हैं। Here molecular interaction between AA, BB is nearly equal to AB. ये सबसे इंपॉर्टेंट कंडीशन है। अब आइडियल सोल्यूशन की कुछ कंडीशंस होती हैं। क्या कंडीशंस होती हैं ये आपके सामने लिखा है। अगर आइडियल है तो राउल्ट को फॉलो करेगा, जब राउल्ट को फॉलो करेगा तो PA is always equals to P naught into XA, PB is always equals to P naught B into XB। जब आप सोल्यूशन बनाओगे, मिक्सिंग करोगे, तो मिक्सिंग करने पर ना एंडोथर्मिक होना चाहिए ना एक्सोथर्मिक, इक्विलिब्रियम में आना चाहिए, डेल एच जीरो होना चाहिए, डेल we zero होना चाहिए। On mixing there is no change in volume. इसके कुछ एग्जाम्पल हैं, बड़े इंपॉर्टेंट एग्जाम्पल हैं, जैसे हेक्सेन प्लस हेप्टेन ये आइडियल बनाएगा, क्लोरोबेंजीन प्लस ब्रोमोबेंजीन ये भी आइडियल बनाएगा, इथाइल क्लोराइड और इथाइल ब्रोमाइड जब मिलाओगे ये भी आइडियल बनाएगा। तो इस तरह से आइडियल सोल्यूशन की कहानी होती है कंप्लीट। और अब आगे बढ़ते हैं for non ideal. Ideal solution तो कंप्लीट होता है, अब स्टार्ट करते हैं non ideal solution. Technically non ideal का मतलब जो राउल्ट्स लॉ को कभी भी फॉलो नहीं करेगा या हर हाल में फॉलो नहीं करेगा। ऐसा सोल्यूशन जो हर टेम्परेचर और हर कंसंट्रेशन पे राउल्ट को फॉलो करेगा वो आइडियल, और जो कभी-कभी फॉलो कर रहा है कभी नहीं कर रहा वो नॉन आइडियल। अब नॉन आइडियल सोल्यूशन को टू क्लासेस में बांटा गया है, जिसमें फर्स्ट क्लास है सोल्यूशन शोइंग पॉजिटिव डिविएशन। देखो यार, नाम से समझ में आ रहा है यहां कुछ ना कुछ तो पॉजिटिव होने वाला है। तो यहां पॉजिटिव ये होने वाला है कि यहां आप जितना वेपर प्रेशर सोचते हो उससे ज्यादा मिलता है, आपकी एक्सपेक्टेशन से ज्यादा वेपर प्रेशर मिलता है। और आपकी एक्सपेक्टेशन का मतलब आइडियल सोल्यूशन से ज्यादा वेपर प्रेशर अगर हो गया तो पॉजिटिव डिविएशन, और आइडियल सोल्यूशन से कम वेपर प्रेशर हुआ तो नेगेटिव डिविएशन। हम पढ़ रहे हैं पॉजिटिव डिविएशन। पॉजिटिव डिविएशन क्या होते हैं? Vapour pressure of solution is obtained more than expected value. Expected value का मतलब आइडियल सोल्यूशन से ज्यादा।
क्यों वेपर प्रेशर ज्यादा मिलता है, उसका रीजन, रीजन ये है कि आइडियल सोल्यूशन को बनाने वाले कंपोनेंट्स ए और बी जो हैं, ए का ए के साथ अट्रैक्शन है, बी का बी के साथ अट्रैक्शन है, लेकिन ए और बी को जब मिला रहे हैं तो उतना अट्रैक्शन नहीं है, यहां इन दोनों के बीच अट्रैक्शन कम है। तो जब लेस अट्रैक्शन वाले केमिकल्स को मिलाओगे, लिक्विड को मिलाओगे, तो नॉन आइडियल सोल्यूशन बनेगा। तो याद रखना यहां पे ए और ए का इंटरेक्शन, बी बी का इंटरेक्शन ज्यादा है, लेकिन ए बी का इंटरेक्शन कम है। कुछ कंडीशंस है यहां पर। अगर पॉजिटिव डिविएशन की बात करें तो यहां सब कुछ पॉजिटिव होगा, जैसे del H positive, del V positive, P A is greater than P naught into X A, P B is greater than P naught B into X B. Ideal solution के एग्जांपल्स अलग हैं, पॉजिटिव डिविएशन के अलग हैं। Water plus ethanol, water plus C C L four या ethanol plus C C L four, water plus chloroform. तो बच्चों याद रखना, पॉजिटिव डिविएशन का मतलब एक ऐसा सोल्यूशन जिसका वेपर प्रेशर एक्सपेक्टेशन से ज्यादा जाता है, आइडियल से ज्यादा जाता है। क्यों ज्यादा जाता है? क्योंकि वहां पर जिन लिक्विड्स को मिलाया उनके बीच अट्रैक्शन कम है। तो पॉजिटिव डिविएशन के बाद अब स्टार्ट करते हैं next part. Non ideal solution का सेकंड टाइप और last type, solution showing negative deviation. अब नेगेटिव डिविएशन क्या है? कुछ तो नेगेटिव होने वाला है। यहां हमें वेपर प्रेशर कम मिलता है, जितना हम सोचते हैं कि भाई आइडियल के बराबर मिलेगा, लेकिन उससे कम मिलता है। अगर कम वेपर प्रेशर मिला तो समझ जाना नेगेटिव डिविएशन। ज्यादा वेपर प्रेशर मिल जाए तो पॉजिटिव डिविएशन। नेगेटिव डिविएशन होने के पीछे सबसे बड़ा रीजन यह है कि यहां सोल्यूशन को बनाने वाले कंपोनेंट के बीच बहुत अट्रैक्शन है, इतना मजबूती से अट्रैक्शन हो रहा है, इतना ज्यादा हाइड्रोजन बॉन्ड बना रहा है कि उनको अलग करना पॉसिबल नहीं है, और अगर धीरे-धीरे अलग हुए तो वेपर प्रेशर कम होगा। तो टेक्निकली यहां पर मॉलिक्यूलर इंटरेक्शन डिफरेंट कंपोनेंट के बीच ज्यादा है as compare to same component. तो बच्चों ये है नेगेटिव डिविएशन की कहानी। नेगेटिव डिविएशन में सब कुछ नेगेटिव होगा। For example del H negative होगा, डेल we negative होगा, P A is less than P naught into X A, P B is less than P naught B into X B. बच्चों को कंफ्यूजन होता है कि सर डेल्टा we मतलब चेंज इन वॉल्यूम कैसे नेगेटिव है। तो देखो नॉर्मली 50 एम एल ए और 50 एम एल बी मिलाएंगे तो होना चाहिए 100 एम एल, 100 एम एल होना चाहिए, लेकिन नेगेटिव डिविएशन में ये होगा लेस देन 100 एम एल और पॉजिटिव डिविएशन में ये होगा मोर देन 100 एम एल। तो बच्चों वो जो डेल्टा we वाली बात आ रही है ना नेगेटिव, इसका मतलब ये है कि आप जितना लिक्विड मिलाओगे उतना ही मिक्सचर तैयार हो, ऐसा नहीं है। 100 एम एल और 100 एम एल मिलाओ और 200 तैयार हो जाए तो ये आइडियल है।
हंड्रेड और हंड्रेड मिला के मोर देन टू हंड्रेड हो जाए तो पॉजिटिव डिविएशन, लेस देन टू हंड्रेड हो जाए तो नेगेटिव डिविएशन। और नेगेटिव डिविएशन में लेस इसलिए होता है क्योंकि मॉलिक्यूल आपस में एक दूसरे को बहुत स्ट्रांगली होल्ड कर लेते हैं, तो इतनी जगह में जो मॉलिक्यूल आना है वो इतनी जगह में आते हैं। कॉन्सेप्ट याद रखना। अगर हम इसके एग्जाम्पल्स की बात करें तो एग्जाम्पल तो बड़ा सिंपल है, acetone plus chloroform, water plus H C L, water plus H N O three. Acetone और क्लोरोफॉर्म पे तो एनसीईआरटी का क्वेश्चन भी है कि आपस में इनमें कैसा अट्रैक्शन होता है। तो देखो ये है एसीटोन और ये है chloroform C H C L three, this is chloroform. Acetone और क्लोरोफॉर्म के मॉलिक्यूल जब भी सामने आते हैं तो इनके बीच बहुत स्ट्रॉन्ग अट्रैक्शन होता है। उस अट्रैक्शन का नाम है हाइड्रोजन बॉन्ड। उस अट्रैक्शन का नाम है हाइड्रोजन बॉन्ड। तो बच्चों कौन सा मॉलिक्यूलर अट्रैक्शन है बिटवीन एसीटोन एंड क्लोरोफॉर्म? तो क्लोरोफॉर्म और एसीटोन के बीच हाइड्रोजन बॉन्ड नाम का अट्रैक्शन है। ये हमारे एनसीईआरटी का क्वेश्चन है। तो बच्चों लेक्चर्स को कंप्लीट करते करते हम लोग एक, अ, इंपॉर्टेंट शीट को भी डिस्कस करेंगे जो हमारे बोर्ड लेवल के लिए बड़ी स्पेशल शीट होगी। उस शीट में आपके सामने क्वेश्चंस होंगे, कुछ क्वेश्चंस आप करोगे और ज्यादातर क्वेश्चंस मैं आपको करवाऊंगा। तो अगर आपको लेक्चर पसंद आया तो आप अपने दोस्तों के साथ इस वीडियो को जरूर शेयर करें। That's all for today, thank you very much. Lecture number three के लिए वेट करना जिसमें हम पढ़ेंगे colligative with numerical question. Thank you very much.
You're the better ones, you can look down.